बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम Riemann Stieltjes integral के बारे में पढ़ेंगे। अच्छा स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था जस्ट Riemann Integral के बारे में और अपर इंटेग्रल, लोअर इंटेग्रल और फिर हमने Riemann Integral के बारे में पढ़ा था, ठीक है, प्रीवियस लेक्चर में। तो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Riemann Stieltjes integral. तो ये Riemann Stieltjes integral और सिंपल रीमान इंटेग्रल्स में कोई इतना डिफरेंस नहीं है। असल में जो बेसिकली आपका सिंपल Riemann Integral होता है, सिंपल Riemann Integral वो Riemann Stieltjes integral का एक स्पेशल केस होता है, ठीक है। तो वो किस तरह से स्पेशल केस होता है इसको हम डिस्कस करते हैं बाद में। तो पहले हम ये Riemann Stieltjes integral की डेफिनेशन के बारे में देख लेते हैं। तो इसकी डेफिनेशन जो है वो बिल्कुल सेम वही डेफिनेशन है जो हमने ऑलरेडी Riemann Integral की डेफिनेशन पढ़ी, जस्ट इसमें स्लाइड सा जो है चेंज है इसमें, ठीक है। तो चेंज इसमें यही है कि सबसे पहले इसमें हमने क्या करना होता है, हमने एक अल्फ़ा लेना होता है, ठीक है। अल्फ़ा आपके पास ये कोई भी फंक्शन है, ठीक है, अल्फ़ा कोई भी फंक्शन है, किस तरह का फंक्शन है अल्फ़ा? अल्फ़ा आपके पास मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। और ये अल्फ़ा, इस फंक्शन को हमने इस ए बी इंटरवल पे डिफाइन किया हुआ है और अल्फ़ा आपके पास क्या है, मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग, ठीक है। और ये अल्फ़ा मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग है और अल्फ़ा जो है वो इस इंटरवल के बाउंड्री पॉइंट्स पे फाइनाइट वैल्यू देगा, ठीक है। ये चीज़ भी मायने में रखनी है कि आपका ये जो अल्फ़ा होगा, जो मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन है, ये इस इंटरवल के बाउंड्री पॉइंट्स पे फाइनाइट वैल्यू देगा, ठीक है। That's mean ये जो मैंने लिखा भी हुआ कि alpha of A and alpha of B are finite, ठीक है। ये अल्फ़ा जो है बाउंड्री पे फाइनाइट होगा और ये आपके पास बाउंडेड भी होगा, ठीक है। ये इसी इंटरवल में बाउंड, अगर बाउंड्री पे ये फाइनाइट होगा तो that's mean कि ये बाउंडेड होगा, ठीक है, इसका मीनिंग यही होगा। तो इधर हम, ठीक है, अब इस ए बी के अकॉर्डिंग, इस ए बी इंटरवल के अकॉर्डिंग हम इसमें जो इंटरवल की लेंथ जो है वो हम किस तरह से फाइंड करते हैं। ये इधर मैंने एक आईथ इंटरवल ले ली है, ठीक है। तो इसमें भी आप वही सेम काम करेंगे कि आप इस इंटरवल की पार्टीशनिंग करेंगे, उस पार्टीशनिंग में ये कोई भी आपके पास I one interval होगा, आई टू होगा, up to so on ith interval होगा या एंथ इंटरवल होगा, ठीक है। तो मैं आई आईथ इंटरवल के लिए इधर जनरल बात कर रहा हूँ क्योंकि इसको डिटेल से हम ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं, तो जस्ट मैं इधर थोड़ा सा इसका ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है। तो इधर जो अब पहले हमने पढ़ा था Riemann Integral. Riemann Integral के लिए हम लेंथ किस तरह से हमने डिफाइन की हुई थी। Riemann Integral में बेसिकली आपके पास उसके लिए जो इंटरवल था आपके पास वो ये था x i minus one into x i, ठीक है। Riemann Integral के लिए ये इंटरवल था, तो इस इंटरवल की लेंथ को हम जस्ट इस तरह से डिनोट कर लेते थे x i minus x i minus one. लेकिन अब जब हमने ये Riemann Stieltjes integral की बात करनी है तो इसमें आपने ये जो डिफरेंस ये डिफरेंस जो आपने फाइंड करना है, ये डिफरेंस आपने अल्फ़ा के ऊपर फाइंड करना है, ठीक है। मतलब ये डिफरेंस जो होगा difference of values of alpha होगा। ये वाला Riemann Stieltjes integral में ये डिफरेंस जो है वो अल्फ़ा की वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग डिफरेंस आप लेंगे, तो ये लेंथ आपके पास इधर होगी Riemann Stieltjes integral में। और ये अल्फ़ा क्योंकि आपके पास ये मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन है तो इसीलिए ये डेल अल्फ़ा जो है ये ग्रेटर इक्वल टू ज़ीरो होगा, ठीक है। और एफ हमारे पास क्योंकि ये रियल वैल्यूड और बाउंडेड फंक्शन है तो इसके लिए जो हम इसका अपर सम है Riemann Stieltjes integral के लिए वो इस तरह इस तरह से फाइंड करेंगे, ठीक है। ये ऑलरेडी हमने रीमान इंटेग्रल के लिए भी यही फाइंड किया था कि आप एक इंटरवल लेंगे, उस इंटरवल के अंदर आपके पास इस फंक्शन की जो भी मैक्सिमम वैल्यू होगी उस मैक्सिमम वैल्यू को आप उस इंटरवल की लेंथ के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। अब क्योंकि Riemann Stieltjes integral की बात करें तो इसमें इंटरवल की लेंथ को हम डेल्टा अल्फ़ा आई से डिनोट करेंगे, ठीक है। तो ये capital M I delta alpha I आ जाए। कैपिटल एम आई का मीनिंग क्या है कि ये आपके पास जो भी गिवन फंक्शन होगा उसकी मैक्सिमम या सुप्रीमम वैल्यू होगी, ठीक है। ये आपके पास आ गया upper upper sum for Riemann Stieltjes integral. और इसी तरह से लोअर सम के लिए हम क्या करेंगे, इन्फीमम के साथ इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। मतलब जिस इंटरवल की आपने बात जिस इंटरवल की आपने बात करनी है उस इंटरवल में फंक्शन की जो फंक्शन की पहले तो इन्फीमम वैल्यू फाइंड कर लेनी है, उस इन्फीमम वैल्यू को आपने उसी इंटरवल की लेंथ के साथ मल्टीप्लाई करते जाना है और इस तरह से आपने सभी इंटरवल्स को लेंथ को उसकी मिनिमम वैल्यू से मल्टीप्लाई करके सम अप करते जाएंगे तो ये आपके पास बन जाएगा लोअर इंटीग्रल। तो Riemann Stieltjes में हम अपर इंटीग्रल को यू पी एफ अल्फ़ा और लोअर को एल पी एफ अल्फ़ा के साथ डिनोट करते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो इसके बाद हम बात करते हैं अपर एंड लोअर इंटीग्रल की। पहले हमने बात की थी अपर एंड लोअर सम, अब हम बात करेंगे upper and lower integral in terms of Stieltjes integral. अब हम ये क्योंकि Stieltjes integral की बात करें तो उसके लिए स्लाइड सा जो चेंज है जिसमें मैं वो दिखाना चाह रहा हूँ। अब हमने हमें ये पता है कि जो अपर आपका इंटीग्रल है उसको हम डिनोट करते हैं ए टू बी, इसमें बी के ऊपर बार आ जाती है एफ ऑफ डी अल्फ़ा। और इसमें अपर Riemann इंटीग्रल के लिए हम क्या करते हैं, जो हमने अपर सम फाइंड किया होता है उसकी हम इन्फीमम वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। तो इसमें सेम वही है कि जो आपके पास अपर सम होगा उस अपर सम की आप इन्फीमम वैल्यू ले लें तो वो आपके पास अपर इंटीग्रल हो जाएगा, और जो लोअर सम आपने फाइंड किया होगा उस लोअर सम की सुप्रीमम वैल्यू ले लें तो वो हमारे पास लोअर इंटीग्रल हो जाएगा, ठीक है। तो ये इनके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो इसको मैंने इक्वेशन वन कहा, इसको इक्वेशन टू कहा। अब आपके पास ये अगर Riemann Stieltjes integral क्या होगा, जैसे हमने सिंपल Riemann इंटीग्रल के लिए पढ़ा था कि अगर ये आपके पास अपर इंटीग्रल और लोअर इंटीग्रल ये दोनों इक्वल आ जाएंगे तो ये दोनों जिस कॉमन वैल्यू के इक्वल आ जाएंगे उस कॉमन वैल्यू को हम Riemann इंटीग्रल कहते थे। तो बिल्कुल उसी पैटर्न पे अब इधर ये जो आपके पास अपर Riemann इंटीग्रल और लोअर Riemann इंटीग्रल ये दोनों जिस कॉमन वैल्यू के इक्वल आ जाएंगे उस कॉमन वैल्यू को हम Riemann Stieltjes integral कहेंगे, ठीक है। और Riemann Stieltjes integral को हम इस तरह से डिनोट करते हैं। तो ठीक है स्टूडेंट्स, तो Riemann Stieltjes integral या आप इसको in other words simply Stieltjes integral भी कह सकते हैं, ठीक है, with respect to alpha over a b interval. तो ये Stieltjes integral आपका होगा विद रिस्पेक्ट टू अल्फा, ये इंटेग्रल हम लेंगे विद रिस्पेक्ट टू अल्फा, ठीक है, उसमें हमने विद रिस्पेक्ट टू एक्स लिया था, लेकिन इसमें हम विद रिस्पेक्ट टू अल्फा लेंगे। तो इसमें आपका एफ जो है ये एक्स पे डिपेंड करेगा और अल्फा जो है ये भी एक्स पे डिपेंड करेगा, ठीक है। या फिर इन इनको बाज़ औक़ात आप इसको इस तरह से भी लिख लेते हैं, ठीक है, f of x and d of alpha of x, मतलब ये जो अल्फ़ा होगा आपका ये अल्फ़ा एक्स पे डिपेंड करेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये आपके पास है सिंपल Stieltjes integral. तो अब अब क्वेश्चन है कि Stieltjes integral आपका कब एग्जिस्ट करेगा। Stieltjes integral आपको उस वक्त एग्जिस्ट करेगा जब ये अपर इंटेग्रल और लोअर इंटेग्रल ये दोनों इक्वल होंगे, ठीक है। ये ये लिखा भी हुआ मैंने, the Stieltjes integral exist only if one and two are equal, मतलब ये दोनों आपके पास जब इक्वल होंगे तो फिर आपके पास जो Riemann Stieltjes integral या सिंपल Stieltjes integral जो है वो एग्जिस्ट करेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इससे रिलेटेड हम अब हम ये कुछ और डेफिनेशन है वो करते हैं, उसके बाद इससे रिलेटेड कुछ थ्योरम्स हैं हम वो करेंगे। अच्छा, अब नेक्स्ट एक रिमार्क है, इस रिमार्क में हमने ये लिखा है कि Riemann integral is special case of Riemann Stieltjes integral. जो हमने पहले Riemann integral पढ़ा हुआ था वो आपके पास Riemann Stieltjes integral का एक स्पेशल केस है, ठीक है। किस तरह से, अब अगर आप Riemann Stieltjes integral में हमने जो न्यू चीज़ पढ़ी वो क्या ऐड हुई है इसके अंदर, अल्फ़ा ऐड हुआ है। तो अगर आप Riemann Stieltjes integral के अंदर एल अल्फ़ा की जगह पे, अल्फ़ा ऑफ एक्स की जगह पे आप एक्स सब्सटीट्यूट कर दें, just alpha of x is equal to x ले लें, तो ये चीज़ हमारे पास सिंपल Riemann integral बन जाती है, ठीक है। तो मींस कि जो Riemann integral है वो Riemann Stieltjes integral का एक स्पेशल केस है। जब आप Riemann Stieltjes integral में अल्फ़ा ऑफ एक्स की जगह पे सिंपल एक्स पुट कर देंगे तो वो चीज़ आपकी Riemann integral में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है स्टूडेंट्स। इसके बाद एक सिंपल सी डेफिनेशन है Refinement of Partition की, कि हम किसी भी पार्टीशन की रिफाइनमेंट जो है वो किस तरह से करते हैं। तो इसके लिए आपके पास क्या होता है कि इसके लिए हमने ये टू पार्टीशंस ले लिए हैं। कोई भी इंटरवल हमारे पास ए बी है, इस इंटरवल की हमने टू पार्टीशंस ले ली। इसको मैं एक को मैंने पी से डिनोट कर दिया एक पार्टीशन को, और दूसरी पार्टीशन को मैंने पी स्टैरिक के साथ डिनोट कर दिया, पार्टीशंस ले ली। तो ये रिफाइनमेंट उस वक्त होगी अगर आपके पास पी जो है वो पी स्टेरिक को कंटेन कर जाए, ठीक है। अगर हमारा पी जो है this is contained in P asterisk, ये मैंने इधर लिखा भी हुआ है कि अगर आपकी ये पी भी पार्टीशन है, पी स्टेरिक भी पार्टीशन, अगर ये पी वाली पार्टीशन पी स्टेरिक को कंटेन कर जाए, मीन्स कि every point of P is contained in P asterisk, then we say that P asterisk is refinement of P, ठीक है।
तो अगर P के सारे एलिमेंट्स P स्टैरिक के को कंटेन करेंगे तो P स्टैरिक P की रिफाइनमेंट होगी। मीन्स कि P स्टैरिक इधर हमारे पास जो फाइनल सेट होगा या सुपर सेट होगा, आप ये कह लें कि P के एलिमेंट, ये ज़रूरी नहीं है कि P के सारे एलिमेंट P को, P स्टैरिक के सारे एलिमेंट P को कंटेन करें, लेकिन ये कंडीशन इसके लिए कंपलसरी है कि P के सारे एलिमेंट P स्टैरिक को कंटेन करने चाहिए। मीन्स कि P में हमें कम अज़ कम एक, एक एलिमेंट भी ऐसा ज़रूर हम इसके अंदर मिलना चाहिए जो P को कंटेन ना करे। तो देन हम कहेंगे कि P स्टैरिक जो है वो P की रिफाइनमेंट है या P स्टैरिक जो है वो P का सुपर सेट है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसके बाद हम नेक्स्ट हम डेफिनेशन देखते हैं कि कॉमन रिफाइनमेंट क्या होती है। Simply common refinement, common refinement का मीनिंग आपके पास सिंपल ये होगा कि अगर P1 और P2 हमारे पास ये टू पार्टीशंस हैं तो इन पार्टीशंस की कॉमन रिफाइनमेंट क्या होगी कि अगर आप P1 और P2 का दोनों का यूनियन ले लें, ठीक है, P1 और P2 ये कोई भी टू पार्टीशंस हैं, अगर आप इन दोनों पार्टीशंस का यूनियन ले लें तो जो न्यू आपके पास सेट बन जाएगा उस न्यू सेट को हम कॉमन रिफाइनमेंट कहेंगे। ठीक है, P1 और P2 का आपने यूनियन लेना है, जो भी टू पार्टीशंस हैं दोनों पार्टीशंस का आपने यूनियन लेना है। यूनियन लेने के बाद जो भी न्यू पार्टीशन बन जाएगी P स्टैरिक, उस न्यू पार्टीशन को हम कॉमन रिफाइनमेंट कहेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, इस चीज़ को आप लोगों ने माइंड में रखना है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट जो है वो हम एक थ्योरम कर लेते हैं, इसी से रिलेटेड है। तो इस थ्योरम में क्या चीज़ है, ये थ्योरम हमें ये कहता है कि अगर आपके पास पी स्टैरिक कोई भी रिफाइनमेंट है इस P की, ठीक है, पी स्टैरिक P की रिफाइनमेंट है, इसका मतलब क्या होगा कि ये P के सारे एलिमेंट P स्टैरिक को कंटेन करेंगे। तो देन हमने ये प्रूव करना है कि अगर आप P स्टैरिक पे लोअर सम लें तो वो ग्रेटर देन होगा लोअर सम ऑफ P। मतलब आप P स्टैरिक पे लोअर सम ले लें और P पे आप लोअर सम ले लें तो इन दोनों का आपस में रिलेशन क्या होगा कि P स्टैरिक वाला लोअर सम जो है वो P वाले लोअर सम से ग्रेटर होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसी इसी तरह से अगर आप P स्टैरिक पे अपर सम डिफाइन करें तो वो लेस देन होगा इस P पे अपर सम जो होगा। मतलब आप अपर सम P स्टैरिक पे भी डिफाइन कर लेंगे, P पे भी डिफाइन कर लेंगे, तो अपर सम के दरमियान जो रिलेशन होगा जो वो P स्टैरिक वाला अपर सम जो है वो P वाले अपर सम से लेस देन होगा। ठीक है स्टूडेंट, तो ये दोनों टू आपके पास इसके प्रूफ बनेंगे। तो इनमें से एक का प्रूफ जो है वो मैं आपको इधर हम डिस्कस कर लेते हैं और दो सेकंड वाला प्रूफ जो है वो आप लोग इसी पैटर्न पे ऊपर खुद उसको जो है वो ट्राई करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो फर्स्ट वाला प्रूफ जो है, बल्कि ये ये जो मैं अभी जो चीज़ बता रहा हूँ ये दोनों प्रूफ्स के लिए आपके पास कॉमन है। ठीक है, तो P हमारे पास क्योंकि पार्टीशन है तो P के अंदर मैंने कुछ पॉइंट्स ले लिए x naught x one to x n। ठीक है, ये पार्टीशन है ए बी की। इस पार्टीशन को मैंने कुछ इस तरह से डिफाइन कर लिया x naught up to so on x i minus one x i and x n। ठीक है, ये आपके पास एक पार्टीशन है जो मैंने ए बी इंटरवल के ऊपर डिफाइन की है। ठीक है, अब पी स्टैरिक हमारे पास क्या है, ये पी स्टैरिक क्योंकि P की रिफाइनमेंट है तो मीन्स के पी स्टैरिक में इस P से ज़्यादा एलिमेंट्स होंगे। ये पी स्टेरिक जो है वो पी का सुपर सेट है। तो पी स्टेरिक को मैंने, क्योंकि ये पी स्टेरिक में पी से ज़्यादा एलिमेंट्स लेने के लिए मैंने क्या किया कि इस सेट में मैंने जस्ट एक एलिमेंट जो है वो एक्स्ट्रा ले लिया। इसके अंदर मैंने ये एक्स स्टेरिक जो है ये वाला एक एक्स्ट्रा एलिमेंट लिया। ये एक्स्ट्रा एलिमेंट मैंने क्यों लिया है, क्योंकि पी स्टेरिक हमारे पास इस पी की रिफाइनमेंट है। तो रिफाइनमेंट में पी स्टेरिक के अंदर पी से ज़्यादा एलिमेंट्स होते हैं, तो इसीलिए मैंने पी स्टेरिक के अंदर एक एलिमेंट एक्स्ट्रा ले लिया जिसको मैंने एक्स स्टेरिक के साथ डिनोट किया है, ठीक है। तो इसको जब आप इधर ड्रॉ करेंगे रियल लाइन पे तो ये आपके पास बन जाएगा x naught x i minus one, ये मैंने एक्स स्टेरिक पॉइंट ले लिया, इधर x i up to on, ये एक्स एन आ गया, ठीक है। तो अब आपके पास ये वाले कुछ इंटरवल्स बन गए, तो इन इंटरवल्स पे हमने अब अपर सम लोअर सम वगैरह ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमने फाइंड करनी है, ठीक है। तो अब हमने इन इंटरवल्स को लेके इन इंटरवल्स पे हमने अपर सम और लोअर सम फाइंड करने हैं, ठीक है। तो वो अपर सम और लोअर सम हम किस तरह से फाइंड करते हैं वो मैं आपको इधर बताता हूँ, ठीक है। तो अभी मैं इस फर्स्ट पार्ट का प्रूफ जो है वो स्टार्ट करने लगा हूँ, ठीक है। सेकंड वाले का प्रूफ जो है वो आप लोग खुद इसको देखेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अच्छा, इसके बाद अच्छा जी मैं फर्स्ट का प्रूफ जो है वो स्टार्ट करता हूँ। अच्छा, फर्स्ट में फर्स्ट में हमने ये प्रूव करना है कि आपके पास जो पी स्टेरिक पे लोअर सम है वो ग्रेटर होता है पी पे लोअर सम के, ठीक है। ये चीज़ हमने प्रूव करनी है। अच्छा, तो इसके लिए मैंने क्या किया सबसे पहले, अच्छा अब इसके लिए देखें ये मैंने कुछ इंटरवल्स ली इंटरवल लिया था, ठीक है, x i minus one x asterisk. अब इधर मैं सबसे पहले तो इंटरवल मैं ले रहा हूँ ये वाला एक्स आई माइनस वन और एक्स स्टेरिक, ठीक है स्टूडेंट। इस इंटरवल की मैं अगर बात करूँ तो इस इंटरवल पे आप लोअर सम कैसे डिफाइन करेंगे? इस इंटरवल पे लोअर सम का मीनिंग आपके पास ये होगा कि इस इंटरवल में फंक्शन की जो मिनिमम वैल्यू होगी उस मिनिमम वैल्यू को आप इस फंक्शन इस इस इंटरवल की लेंथ के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। उसके बाद मैं इस इंटरवल इन दोनों इंटरवल्स को लूँगा, ठीक है। इस तरह से मैं जस्ट टू, टू इंटरवल्स के लिए इसको जर्नल जो है वो फाइंड कर लूँगा, ठीक है। तो अगर हम पहले हम एक्स आई माइनस वन और एक्स स्टेरिक इंटरवल की बात करें तो इसके लिए जो आपके पास लोअर सम होगा वो मैं डिफाइन करता हूँ, ठीक है। तो इसका मैं इस इंटरवल पे ये एक्स आई माइनस वन और एक्स स्टेरिक इंटरवल में जो फंक्शन की मिनिमम वैल्यू है उसको मैंने डब्ल्यू वन से डिनोट कर दिया। उसके बाद एक्स स्टेरिक और एक्स आई ये ये नेक्स्ट इंटरवल है, इस इंटरवल पे फंक्शन की जो मिनिमम वैल्यू थी उसको मैंने मेगा टू से डिनोट कर दिया। उसके बाद एक्स आई माइनस वन और एक्स आई इंटरवल पे जो फंक्शन की मिनिमम वैल्यू थी उसको मैंने एम आई के साथ डिनोट कर दिया, ठीक है। तो ये क्योंकि डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू ये ये दोनों इंटरवल इस इंटरवल को कंटेन कर रहे हैं, तो इसीलिए ये वाली मिनिमम वैल्यू इससे ग्रेटर होगी और ये वाली मिनिमम वैल्यू भी इससे ग्रेटर होगी, ठीक है। ये रिलेशन मैंने इधर लिख दिया।
अच्छा, अब स्टूडेंट्स हमने प्रूव क्या करना था, हमने प्रूव इधर से ये करना है कि ये L P asterisk F alpha ये ग्रेटर देन होगा एल पी एफ अल्फ़ा। तो इस चीज़ को स्टूडेंट्स प्रूव करने के लिए मैं जस्ट ये प्रूव करूँगा कि एल पी स्टेरिक, ठीक है, माइनस मीन्स कि मैं इसको राइट साइड पे ले जाऊँगा, L P asterisk F alpha minus L P F alpha, ये चीज़ आपकी ग्रेटर और इक्वल टू ज़ीरो होगी, ठीक है। मैं इ-, इ-, इस चीज़ को greater than, P, lower sum of P asterisk को लोअर सम ऑफ पी से ग्रेटर प्रूव करने के लिए मैं सिंपली ये प्रूव करूँगा कि lower sum of P asterisk minus lower sum of P is greater than zero, ठीक है। तो इस चीज़ को अब मैंने टेक करने लगा हूँ, मैं इस चीज़ को मैंने सपोज कर लेना है, ठीक है। ये L P asterisk minus L P, lower sum of P asterisk minus lower sum of P, इन इसको मैंने सपोज करके इसको प्रूव करूँगा कि इन दोनों का जो डिफरेंस है वो ग्रेटर देन ज़ीरो होता है, ठीक है। तो ये मैंने इधर इसका डिफरेंस ले लिया, ये इधर इसका डिफरेंस आपके पास आ जाएगा L P asterisk F alpha minus L P F alpha. अब ये क्योंकि लोअर सम है पी स्टेरिक पे, तो इस लोअर सम को हम किस तरह से डिफाइन करेंगे, ये लोअर सम आपके पास इधर आ जाएगा, एल पी स्टेरिक वाला जो लोअर सम है वो आपके पास आ जाएगा omega one, omega one into alpha. मैं पहले इस इंटरवल की बात करूँ, ठीक है। तो इस इंटरवल पे हम जो लोअर सम कैसे डिफाइन करेंगे, मिनिमम वैल्यू को इस इंटरवल की लेंथ के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मिनिमम वैल्यू आपके पास ओमेगा वन है और इस इंटरवल की जो लेंथ है वो क्या आ जाएगी, alpha of X asterisk minus alpha of X I minus one, ठीक है। और, और इसी तरह से जितने भी इंटरवल्स हैं इन सब की लेंथ को हम इधर सम अप करते जाएंगे। ये प्लस आ जाएगा ओमेगा टू, ठीक है। इसी तरह से ओमेगा टू के लिए आ जाएगा, ओमेगा टू के लिए इस इंटरवल का आ जाएगा alpha of X I minus alpha of X asterisk, ठीक है, प्लस, अच्छा ये तो आपके पास हो गया ये पी स्टेरिक के लिए, ठीक है। अब हम, ये जो पी है एल पी एफ अल्फ़ा, इसके लिए आपके पास जो मिनिमम, ये क्योंकि एल पी एफ अल्फ़ा ये आपके पास कंप्लीट इंटरवल है ये वाला, ठीक है, X I minus one to X, ये कंप्लीट इंटरवल है। तो इसके लिए जो लोअर सम आपके पास होगा मिनिमम, इसकी मिनिमम वैल्यू को हमने इधर एम आई से डिनोट किया हुआ है, ठीक है। ये वाला माइनस, ये इसका ये वाला साइन ये इधर आ गया एज इट इज़ माइनस, ये मिनिमम वैल्यू है, इधर इंटरवल की लेंथ क्या आ जाएगी, alpha of X I minus alpha of X I minus one, ठीक है। ये इस इंटरवल की ये मिनिमम वैल्यू आ गई। अब इसको फर्दर जो है वो सिंप्लीफाई करने के लिए इसमें जस्ट एक स्टेप की हमें ज़रूरत होगी, ठीक है। वो स्टेप मैं जस्ट आप लोगों को इधर बता देता हूँ।
अच्छा ठीक है, अब इधर या मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ, omega alpha of x asterisk minus alpha x i minus one plus omega two alpha of x i minus alpha of x asterisk, ठीक है। ये फर्स्ट वाली टू वैल्यूज वैसे की वैसे आ गई, माइनस एम आई, ठीक है, एम आई इसके अंदर मैंने थोड़ी सी चेंजिंग करनी है, इसके अंदर चेंजिंग आपके पास ये आ जाएगी, ये अल्फ़ा ऑफ एक्स आई, इसमें मैंने ये minus alpha of x asterisk ये वाली टर्म जो है इसको मैंने ऐड भी कर दिया और इसी टर्म को मैंने सब्ट्रैक्ट भी कर दिया, ठीक है। ये अल्फ़ा एक्स आई आ गया, ये मैंने ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दिया, ये इसके बाद ये वाली वैल्यू जो है आपकी ये आ जाएगी, ठीक है, माइनस अल्फ़ा ऑफ माइनस ये वाली वैल्यू इसकी आ जाएगी alpha of x i minus one, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इस चीज़ को आप लोग जब सिंप्लीफाई करेंगे, डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू को मल्टीप्लाई करने के बाद इसको सिंप्लीफाई करेंगे, तो सिंप्लीफाई करने के बाद जो आपके पास फाइनल आंसर आ जाएगा वो मैं आंसर इधर आपके पास लिख रहा हूँ। इसको मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास आंसर कुछ इस तरह से आ जाएगा, डब्ल्यू वन माइनस ये बन जाएगा W one minus M i into alpha of x asterisk minus alpha of x i minus one, ठीक है, plus W two minus M i into into यह आ जाएगा alpha of x i minus alpha of x asterisk, ठीक है स्टूडेंट्स। ये इसको आप सिंप्लीफाई करने के बाद ऊपर वाली टर्म्स को थोड़ा सा मल्टीप्लाई करने करके सिंप्लीफाई करने के बाद फाइनल हमारे पास ये चीज़ आ जाएगी। अब स्टूडेंट्स इधर से आप लोगों ने ये देखना है कि अल्फ़ा हमारे पास क्या है, डेफिनेशन में हमने पढ़ा था कि अल्फ़ा हमारे पास मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो इनका डिफरेंस जो है वो भी मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग फंक्शन होगा। इसी तरह से ये भी आपके पास मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग है, ये भी मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग है, ठीक है। तो ये मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग है तो दैट्स मीन कि ये भी ग्रेटर इक्वल टू जीरो होगा और ये भी ग्रेटर इक्वल टू जीरो होगा। और इधर डब्ल्यू वन जो है वो एम आई से ग्रेटर है, ठीक है, ये हम इधर लिख चुके हैं। डब्ल्यू वन जो है वो एम आई से ग्रेटर है, डब्ल्यू टू जो है वो भी एम आई से ग्रेटर है, और ये मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग होने की वजह से ये वाली वैल्यू पॉजिटिव है और ये वाली भी डब्ल्यू वन एम आई से ग्रेटर है, इसलिए इसका भी पॉजिटिव आंसर आएगा, इसका भी पॉजिटिव और इसका भी पॉजिटिव। तो जब आप इस सारी चीज़ को सॉल्व करेंगे तो ये सारी वैल्यू हमारे पास क्या आंसर दे देगी, ठीक है, इस सारे का आंसर आपके पास आ जाएगा ग्रेटर इक्वल टू जीरो। तो दैट्स मीन फाइनली आप इधर से ये लिख सकते हैं कि एल पी स्टेरिक, ठीक है, ये आपके पास आ जाएगा L P asterisk F alpha minus L P of F alpha is greater equal to zero. तो अब ये अगर आपके पास ग्रेटर इक्वल टू ज़ीरो है तो दिस इम्प्लाइज दैट इसको हम लिख सकते हैं L P asterisk F alpha is greater equal to L P of F alpha. ठीक है स्टूडेंट्स, ये इसका रिक्वायर्ड प्रूफ आ गया। तो स्टूडेंट्स इसके बाद आप लोग इसी पैटर्न पे ये सेकंड वाले का प्रूव करेंगे। ठीक है, तो ये सेकंड वाला प्रूफ जो है वो मैं आप लोगों के लिए छोड़ रहा हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, थैंक यू।